Good morning my dear students. My dear students, आज का क्लास हम लोग शुरू करने जा रहे हैं और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं my dear जो nucleus चैप्टर पढ़ रहे थे उसी का नेक्स्ट हिस्सा हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं और वो है आपका Radioactivity, रेडियो सक्रियता my dear. तो आज का क्लास हम लोग बिना समय गंवाए शुरू कर टॉपिक पे चलते हैं सीधे सीधी। क्या है आज का टॉपिक my dear? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Radioactivity के बारे में my dear. किसके बारे में? Radioactivity, यानी कि हिंदी में बोले तो रेडियो सक्रियता, रेडियो सक्रियता के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हमें जानना है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर ये चीज़ें होती क्या हैं my dear. सुनिए, अब देखिए, दुनिया में कुछ ऐसे मटेरियल्स हैं, कुछ ऐसे पदार्थ, कैसे तत्व पाए जाते हैं, ऐसे मटेरियल्स पाए जाते हैं दुनिया में जो कि अनस्टेबल कंडीशन में होते हैं और उसकी वजह से वो लगातार my dear टूटते रहते हैं। फिर से सुनिए my dear, कुछ ऐसे एलिमेंट हैं इस नेचर में, जो भी हमारे पास एलिमेंट अवेलेबल हैं, 113, 114 जो एलिमेंट अवेलेबल हैं, उसमें से कुछ ऐसे तत्व हैं जिनका nucleus लगातार टूटता रहता है, लगातार nucleus टूटता रहता है my dear, और टूट टूट करके एक नया एलिमेंट प्रोड्यूस करता ही रहता है my dear. फिर से सुनिए मैं क्या बोल रहा हूँ, तेबारा बात बोल रहा हूँ। कुछ ऐसे तत्व हैं जो कि उनका नाभिक जो होता है, जो nucleus होता है, वो टूटता है और टूटने की वजह से क्या होता है, एक नया एलिमेंट फॉर्म हो जाता है, एक नया तत्व का निर्माण हो जाता है। और इस प्रक्रिया में वो कई सारी हानिकारक किरणें भी वहाँ से रिलीज करती हैं my dear, जैसे कि अल्फा के किरणें, बीटा किरणें, गामा किरणें, इन सब के अलावा और भी कुछ किरणें निकलती हैं my dear. तो ये जो फेनोमेना है, ये जो घटना है कि वो तत्व उसका नाभिक टूट रहा है और टूट करके एक नया नाभिक बना ले रहा है, एक नए तत्व का नाभिक का निर्माण कर ले रहा है और साथ में कुछ हानिकारक किरणें भी उत्पन्न हो रही हैं। तो ये जो घटना है यही Radioactivity, रेडियो सक्रियता कहलाती है मैं, ठीक है। इसकी सबसे बड़ी बात क्या होती है रेडियो सक्रियता के लिए कि अगर मान लीजिए, जैसे कि जो सबसे पहले जिसकी खोज की गई थी वो था आपका uranium my dear. Uranium, Henri Becquerel ने यूरेनियम की खोज की और उन्होंने ये बताया कि यूरेनियम आपका एक रेडियो सक्रिय तत्व होता है, यानी कि रेडियम।
नाभिक होगा वो लगातार टूटता रहता है माय डियर, नेचुरली रूप से वो नाभिक टूटता है और टूट के एक नए नए नाभिक का निर्माण करता रहता है और साथ में हानिकारक किरणें निकलती रहती हैं। तो ये यूरेनियम की कहानी हुई थी, जब एक नाभिक टूटता है तो एक नया नाभिक का निर्माण होता है। लेकिन मैं अभी आपको बोला हूँ कि इसमें सबसे बड़ी बात क्या होती है कि किसी भी तरीके से हमारे पास कोई ऐसा मेथड अवेलेबल नहीं होता है जिससे कि हम इसको रोक सकें। जैसे कि अगर आपका यूरेनियम का नाभिक है और वो टूट के कुछ और बनना चाहता है, थोरियम का नाभिक बनना चाहता है, तो हमारे पास कोई ऐसा मेथड नहीं है कि हम उसको रोक दें और ये उससे बोलें कि भाई अब तुमको तुमको थोरियम का nucleus बनने नहीं दे सकते हैं, और आप ऐसा कभी कर ही नहीं पाएंगे माय डियर। आप रोक नहीं सकते हैं, यानी कि साइंस रोक नहीं सकता है Radioactivity की फिनोमेना को। ये एक लॉन्ग टर्म फिनोमेना होता है। ये क्या होता है, एक बहुत लंबी प्रोसेस होती है। ऐसा नहीं है कि nucleus आज हमने रखा है तो आज का आज टूट जाए, ऐसा भी नहीं है। काफ़ी लॉन्ग टाइम प्रोसेस होता है, एक साल, दो साल, पाँच साल के बाद nucleus टूटता है, नया नाभिक बनता है, फिर nucleus टूटता है, नया नाभिक बनता है। ये होता क्यों है? अब दूसरा सवाल था, ये हो क्यों रहा था? तो इस बात को समझिए, कोई चीज़ क्यों तोड़ेगा, खुद को क्यों तोड़ना चाहेगा माय डियर। कोई भी चीज़ दुनिया में प्राकृतिक रूप से देखिए आप कि कोई भी चीज़ खुद को क्यों तोड़ेगा, जब तक उसको कुछ ऐसे रिक्वायरमेंट न आ जाए तब तक वो नहीं तोड़ेगा माय डियर। आया बात समझ में? जैसे कि आपका बैंक में अगर पैसा फिक्स आपने किया हुआ है माय डियर, ठीक है, आपके मम्मी पापा ने किया हुआ है, तो जब तक कोई ऐसी इमरजेंसी कंडीशन नहीं आ जाती तब तक वो फिक्स वाला पैसा तो कोई नहीं निकालता, कोई तोड़ता नहीं, जब तक उसका टाइम पीरियड नहीं हो जाता, पाँच साल, सात साल या आठ साल के लिए उन्होंने अगर फिक्स किया है तो टाइम जब तक कंप्लीट नहीं होता तब तक कोई पैसा निकालता नहीं। लेकिन कोई ऐसी इमरजेंसी केस आती है तो उसे तोड़ना पड़ता है, निकालना पड़ता है माय डियर। इसी तरीके से वो nucleus के साथ है, उसने खुद को क्यों तोड़ा, कोई ना कोई कारण रहा होगा तभी उसने अपने आप को तोड़ रहा है। बोला सबसे बड़ा कारण यही होता है कि जो आपका यूरेनियम है और यूरेनियम से आगे और भी कई सारे एलिमेंट हैं, जैसे कि थोरियम हो गया, आपका रेडियम हो गया, पोलोनियम हो गया, ये कई सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनका nucleus जो होता है वो अस्थायी होता है। अब देखिए भीड़ में वो लोग खुद को अस्थायी फील कर रहे हैं, बहुत सारे तत्व अस्थायी हैं और उनकी भीड़ में ये कुछ तत्व अस्थायी अपने आप को मालूम कर रहे हैं, इसलिए ये भी चाहते हैं कि हम भी बाकियों की तरह अस्थायी हो जाएं। जैसे कि कोई नौकरी कर रहा है, जॉब कर रहा है, अच्छा पैसा कमा रहा है, तो उसे देख करके एक इंस्पिरेशन मिलता है लोगों को कि भाई हम भी पढ़ करके एक अच्छी सी नौकरी करें और हम भी अस्थायी स्टेबल हो जाएं माय डियर। ठीक इसी तरीके से आपका जो अनस्टेबल nucleus है, जो अनस्टेबल तत्व है, जैसे कि यूरेनियम हो गया, ये क्या होना चाहता है, ये अस्थायित्व को प्राप्त करना चाहता है, स्टेबिलिटी चाहता है कि हम भी स्टेबल हो जाएं। और इस स्टेबिलिटी की चाहत में वो खुद को तोड़ता जा रहा है, तोड़ता जा रहा है, और तब तक तोड़ेगा जब तक उसके पास एक ऐसा नाभिक में वो कन्वर्ट नहीं हो जाता जो कि स्टेबल हो। जैसे स्टेबल nucleus में कन्वर्ट हो जाएगा वैसे ये फिनोमेना रुक जाती है माय डियर। तो ये है Radioactivity, रेडियो सक्रियता। अब इसे फटाफट से लिख लेते हैं, लिखेंगे इसी को माय डियर, इसी को हम लोग नाभिकीय क्षय भी बोलते हैं, रेडियो सक्रिय क्षय भी बोलते हैं, radioactivity decay, radioactivity decay भी बोलते हैं, क्षय भी बोलते हैं। इसी चीज़ को, कोई अलग चीज़ नहीं है। एक रेडियो एक्टिव डीके है तो बोला रेडियो एक्टिव डीके भी सर नाभिकीय रेड-, रेडियो सक्रिय जो क्षय होता है वो यही है, रेडियो सक्रियता ही, वही घटना है कि nucleus टूटता है दूसरा नया nucleus बनता है, सेम चीज़ है। The phenomena of spontaneous disintegration of nucleus of an atom, the phenomena of spontaneous disintegration of nucleus of an atom is called atom, ऐसे लिखिए atom, and emission of alpha beta gamma rays is called as क्या, radioactivity, is called as radioactivity. ठीक है, इंग्लिश मीडियम के बच्चे नोट डाउन कर लीजिए, मैं फिर इसे मिटा करके हिंदी में लिख देता हूं। चलिए, किसी तत्व के नाभिकों के लगातार क्षय होने की घटना के साथ साथ अल्फा बीटा गामा किरणों के उत्सर्जन होने की, उत्सर्जित होने, उत्सर्जित होने की घटना रेडियो सक्रियता कहलाता है या कहलाती है। रेडियो सक्रियता किसी तत्व के नाभिकों के लगातार क्षय होने की घटना या टूटने की घटना, उसके साथ साथ अल्फा बीटा गामा किरणों के उत्सर्जित होने की घटना क्या कहलाती है? रेडियो सक्रियता कहलाती है माय डियर। ठीक है, नोट डाउन कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, मैं इसे अब मिटा देता हूं, हिंदी मीडियम के बच्चे भी नोट डाउन कर लेंगे। नेक्स्ट लाइन से लिखेंगे, Henri Becquerel discovered uranium is a radioactive material. Madame Curie and Pierre Curie discovered radium and polonium, polo, polonium as a radioactive element. Hindi में लिख लेंगे, हेनरी बेकरेल ने यूरेनियम के रेडियो सक्रिय होने, रेडियो सक्रिय तत्व होने की खोज की थी। ऊपर वाला इंग्लिश मीडियम के बच्चे लिख लीजिएगा माय डियर, ठीक है।
हेनरी बेकरेल ने खोज की थी। आगे लिखेंगे मैडम क्यूरी तथा पियरे क्यूरी ने दो नए रेडियो सक्रिय तत्व रेडियम तथा पोलोनियम की खोज की थी। ठीक है, हिंदी मीडियम के बच्चे भी माय डियर नोट्स बना लीजिए। नोट लिखिए, any physical condition does not stop the phenomena of radioactivity. कोई भी भौतिक अथवा रासायनिक स्थिति, चलिए रासायनिक नहीं लिखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी भौतिक स्थिति रेडियो सक्रियता की घटना पर कोई प्रभाव नहीं डालती है। मैं हट जाता हूं माय डियर, नोट्स जरूर बनाइए। चलिए, तो हमने जान लिया रेडियो सक्रियता क्या होती है, रेडियो एक्टिविटी क्या होती है माय डियर, ये हम समझ गए। और इसके बारे में जो और चीज़ें जाननी थी वो भी हमने जान लिया। अब हम जानते हैं, हेडिंग बनाएंगे next, Rutherford experiment for radioactivity. Rutherford का एक्सपेरिमेंट रेडियो सक्रियता के लिए रदरफोर्ड का प्रयोग। हिंदी क्या हो जाएगा? रेडियो सक्रियता के लिए रदरफोर्ड का प्रयोग। माय डियर, क्या प्रयोग किया था माय डियर? देखेंगे क्या कहा था उन्होंने। उन्होंने कहा था कि ये कोई रेडियो सक्रिय तत्व है। ये क्या है? एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। ये क्या है? रेडियो सक्रिय तत्व है आपका। अब मैंने आपको लिखा है कि रेडियो सक्रिय तत्व से अल्फा बीटा गामा किरणें उत्सर्जित होती हैं। तो ये अल्फा बीटा गामा किरणें जो उत्सर्जित होती हैं ना, इस बात का बात, इस बात को किसने बताया? रदरफोर्ड ने ही बताया। और अल्फा बीटा गामा किरणों का नॉमेनक्लेचर भी इन्होंने ही दिया हुआ है माय डियर। किस बेसिस पे दिया हुआ है जरा देखते हैं किस बेसिस पे दिया हुआ है। ये है नेगेटिव प्लेट, ये है पॉजिटिव प्लेट, ठीक है। रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट कहता है कि अगर हम किसी रेडियो एक्टिव एलिमेंट को किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रख देते हैं, फिर से सुनिए, अगर किसी रेडियो एक्टिव एलिमेंट को हम लोग किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी, तो ऐसा होता है कि अगर उस विद्युत क्षेत्र में ये निगेटिव प्लेट हम ले रहे हैं और ये मैग्नेटिक पॉजिटिव प्लेट ले रहे हैं, तो यहाँ से जो कुछ किरणें निकल रही थी, उन्होंने क्या देखा अपने एक्सपेरिमेंट में कि अगर किसी रेडियो एक्टिव एलिमेंट को, अगर हम किसी रेडियो एक्टिव एलिमेंट को किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लेते हैं और उस इलेक्ट्रिक फील्ड में दो प्लेट, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव प्लेट है, तो जो आपका रेडियो सक्रिय तत्व था उससे जो किरणें निकल रही थी वो कुछ किरणें नेगेटिव प्लेट की ओर मुड़ जा रही थी, कुछ पॉजिटिव प्लेट की ओर मुड़ जा रही थी और कुछ किरणें, कुछ रेज बिना मुड़े सीधे निकल जा रही थी। उन्होंने क्या किया अपने एक्सपेरिमेंट में, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट को एक मैग्नेटिक, एक इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा और इलेक्ट्रिक फील्ड में एक नेगेटिव प्लेट और पॉजिटिव प्लेट है, तो उन्होंने देखा कि कुछ रेज जो निकल रही थी इससे कुछ रेज नेगेटिव प्लेट की ओर, कुछ पॉजिटिव प्लेट की ओर और कुछ दोनों में से बिना किसी से मुड़े हुए सीधे निकल जा रही थी। ये उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में देखा और देखने के बाद उन्होंने अपनी बातें सबके सामने रखी। क्या रखी उन्होंने? सी बात है कि ये निगेटिव प्लेट है तो निगेटिव की ओर कौन आकर्षित होगा माय डियर? सिंपल बात है, ऋणात्मक की ओर कौन आकर्षित होगा? जो धनात्मक होगा, जो पॉजिटिव होगा, वही तो आकर्षित होगा। बिल्कुल बिल्कुल माय डियर, यही होगा। इस निगेटिव प्लेट की ओर कौन आकर्षित होगा? जो पॉजिटिव होगा वो आकर्षित होगा। इसका मतलब ये है कि जो किरण इधर मुड़ रही होगी वो कैसी होंगी? पॉजिटिव होंगी। कैसी होंगी? पॉजिटिव होंगी, उन्होंने बताया। और इस पॉजिटिव पार्टिकल्स का नाम, पॉजिटिव रे का नाम क्या बताया?
अल्फा बताया। क्या बताया? अल्फा। तो ये कौन सी रे हो गई? अल्फा रे, अल्फा किरणें हो गई। और अल्फा किरणें कैसी होती हैं? बोला सर धनात्मक होती हैं। कैसी होती हैं? धनात्मक। और जो किरणें आपके पॉजिटिव की ओर मुड़ रही हैं वो जाहिर सी बात है वो निगेटिव होंगी, तभी ना पॉजिटिव की ओर मुड़ रही हैं। बोला बिल्कुल सर। तो ये किरणें कैसी होंगी, ये रेज कैसी होंगी? निगेटिव। और इनका, इनको क्या बोला गया? इनको बोला गया बीटा रे। क्या बोला गया? बीटा किरणें। यानी बीटा किरणें जो होती हैं वो ऋणात्मक होती हैं, अल्फा किरणें जो होती हैं वो धनात्मक होती हैं। और जो किरणें ना पॉजिटिव की ओर मुड़ रही हैं ना निगेटिव की ओर मुड़ रही हैं, सीधे निकल जा रही होंगी, इसका मतलब तो ये हुआ कि उनके ऊपर कोई आवेश नहीं होगा, कोई चार्ज नहीं होगा। जब चार्ज नहीं होगा तभी ना किसी को अट्रैक्ट नहीं होगा माय डियर। चार्ज होगा तो अट्रैक्ट तो होगा ही होगा। बोला इसके मतलब तो ये हुआ कि जो सर सीधे निकल रहा है उसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं है, जीरो चार्ज है, चार्जलेस है। और इसका नाम क्या रखा गया? इसका नाम उन्होंने बोला कि ये माय डियर गामा रे है। क्या है ये? गामा रे। यानी कि गामा रे जो थी वो सीधे निकल जाती है माय डियर। तो ये उनका एक्सपेरिमेंट था। ये आप फोटो फटाफट से ड्रॉ कर लीजिए, इसी को हम लोग फटाफट से लिख भी लेते हैं। मैं हट जाता हूँ, आप वीडियो पॉज कीजिए और ये फोटो ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। एग्जाम में यही क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में कि अल्फा किरणें, बीटा किरणें, गामा किरणों के गुण लिखना होता है। तो आशा करता हूं कि आप लोग आसानी से लिख देंगे माय डियर, ठीक है। अब मैं इसे मिटा देता हूं, आप बना लीजिएगा, पहले लिखिए इनके एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट, क्या निष्कर्ष निकालते हैं ये, निष्कर्ष क्या निकालते हैं, रिजल्ट क्या आता है। पहला number, those rays which are turn in negative plates in electric field is called alpha rays and it is positive ray. वैसी किरणें जो विद्युत क्षेत्र में ऋणात्मक प्लेट की ओर, वैसे माय डियर होता मैग्नेटिक हैं, अल्फा किरणें कहलाती हैं तथा यह धनावेशित किरणें होती हैं, तथा यह धनावेशित किरणें होती हैं। यह है पहला पॉइंट रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट का, लिख लीजिएगा। अब करते हैं हम लोग सेकंड पॉइंट लिखते हैं, सेकंड पॉइंट लिखते हैं इसका, those rays which are turn, which are turn towards positive plate in electric field is called beta rays and it is negative rays. Hindi लिखेंगे, वैसी किरणें जो विद्युत क्षेत्र में धनावेशित प्लेट की ओर मुड़ जाती हैं बीटा ऋणावेशित किरणें होती हैं। ये धनावेशित लिखा हुआ है माय डियर, मैं बोल रहा हूँ ये क्या लिखा हुआ है, धनावेशित। हो सकता है देखने में दिक्कत हो आपको, तो ये धनावेशित लिखा हुआ है और ये ऋणावेशित लिखा हुआ है। ये है आपका सेकंड पॉइंट, ठीक है। फटाफट से नोट बनाइए। अब थर्ड पॉइंट हम लोग लिखते हैं। नेक्स्ट है third point, those rays which are, which are does not turn in any electric and magnetic field and goes towards a straight is called is called gamma rays and it is chargeless and it is chargeless और यह अनावेशित होती हैं। तीसरा पॉइंट हिंदी में, वैसी किरणें जो न तो विद्युत क्षेत्र में और न ही चुंबकीय क्षेत्र में मुड़ती हैं, मुड़ती हैं अथवा सीधे निकल जाती हैं, गामा किरणें कहलाती हैं। आगे लिखेंगे इसके आगे, गामा किरणें अनावेशित होती हैं। गामा किरणें जो होती हैं वो कैसी होती हैं? अनावेशित, उनके ऊपर कोई आवेश नहीं होता है माय डियर। तो अगर आपके एग्जाम में कभी आ गया कि अल्फा बीटा गामा किरणों के बारे में कुछ लिखने के लिए भी कि उनके बीच में क्या डिफरेंस है, तो आप लिख सकते हैं कि अल्फा किरणें जो होती हैं माय डियर, वो अल्फा किरणें कैसी होती हैं? पॉजिटिव होती हैं। बीटा किरणें निगेटिव होती हैं और गामा किरणें चार्जलेस होती हैं। पहला डिफरेंस आप लिख सकते हैं आसानी से, बोला बिल्कुल सर लिख देंगे। दूसरा डिफरेंस ये हो गया कि जो अल्फा किरणें होती हैं माय डियर, वो भारी होती हैं और भारी होने की वजह से देखिए इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज कौन है, बोला सर बीटा, तो बीटा निगेटिव चार्ज का मतलब वो इलेक्ट्रॉन है और अल्फा अगर पॉजिटिव चार्ज है इसका मतलब वो प्रोटॉन है और प्रोटॉन का मास इलेक्ट्रॉन के मास से ज़्यादा होता है माय डियर, इसीलिए अल्फा किरणें का जो मास होगा, जो भार भी होगा, वो भी क्या होगा, बीटा से ज़्यादा होगा। और जो ज़्यादा भारी होगा माय डियर, उसमें डिफ्लेक्शन, विक्षेप तो उतना ही कम होगा। जो जितना हल्का होगा वो उतना ज़्यादा भागेगा, लेकिन जो जितना भारी होगा वो उतना ही कम डिफ्लेक्ट होता है, उतना कम विक्षेपित होता है। इसीलिए अल्फा जो किरणें होंगी वो कम विक्षेपित होती हैं, कम डिफ्लेक्टस, डिफ्लेक्शन होता है उनका, और बीटा किरणों का डिफ्लेक्शन विक्षेप ज़्यादा होता है माय डियर। और गामा किरणों के बारे में तो बता ही दिया कि वो तो विक्षेपित होती ही नहीं है, वो कहीं भी डिफ्लेक्ट नहीं करती हैं, वो सीधे निकलती हैं माय डियर। अल्फा किरणें कम डिफ्लेक्ट करेंगी, बीटा ज़्यादा डिफ्लेक्शन होगा, और गामा में कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा। ये दूसरा बात भी आप याद कर सकते हैं। और तीसरा डिफरेंस इनके बीच में, तीन डिफरेंस कम से कम आप एग्जाम में लिख दीजिएगा। तीसरा डिफरेंस अल्फा किरणों में ये होता है कि अल्फा किरणें जो होती हैं उनका पेनिट्रेशन पावर क्या होता है, भेदने की क्षमता क्या होती है, कम होती है, और बीटा किरणों की उनसे थोड़ी ज़्यादा होती है, और गामा किरणों की सबसे ज़्यादा होती है माय डियर। तो अल्फा किरणें की भेदन क्षमता कम है, बीटा किरणों की थोड़ा ज़्यादा है, और गामा किरणों की सबसे ज़्यादा भेदन क्षमता। तो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कई बार एक क्वेश्चन आया हुआ है माय डियर कि किसकी भेदन क्षमता सबसे ज़्यादा होती है, तो गामा किरणों की भेदन क्षमता, पेनिट्रेटिंग पावर, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, पेनिट्रेटिंग पावर, पेनिट्रेट करने के लिए भेदने की जो क्षमता होगी वो सबसे ज़्यादा किसमें होती है, गामा किरणों की। एक्चुअली में जो गामा किरणें होती हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंग होती हैं। याद कीजिए आपको जो विद्युत चुंबकीय तरंग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ा है उसमें लास्ट नंबर गामा रेज ही था माय डियर। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की प्रॉपर्टी है कि वो डिफ्लेक्ट नहीं करती हैं, इसीलिए उनका पेनिट्रेटिंग पावर सबसे ज़्यादा होता है। किसका ज़्यादा होता है, गामा किरणों का माय डियर। तो ये तीन डिफरेंस आप अपने एग्जाम के अंदर अगर आता है कि अल्फा बीटा गामा में क्या डिफरेंस है तो आप आसानी से लिख दीजिएगा। ये था आज का क्लास माय डियर। अगले क्लास में और भी हम कुछ नए टॉपिक्स डिस्कशन करेंगे न्यूक्लियस चैप्टर का। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में माय डियर।